नमस्कार, Raaznama Duniyan में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के घर आज फिर दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच टीम नोटिस देने जाएगी। केजरीवाल ने 27 जनवरी को आरोप लगाया था कि भाजपा ने आपके सात विधायकों को पार्टी छोड़ने के लिए 25-25 करोड़ रुपए की पेशकश की है। साथ ही केजरीवाल सरकार को गिराने की धमकी भी दी है। इस संबंध में क्राइम ब्रांच टीम आरोपों के खिलाफ जांच में शामिल होने के लिए केजरीवाल के बयान लेना चाहती है। शुक्रवार को पुलिस की एक टीम केजरीवाल के घर गई थी, मगर दिल्ली पुलिस के सूत्रों ने कहा कि केजरीवाल ने नोटिस लेने से मना कर दिया। क्राइम ब्रांच की दूसरी टीम आतिशी के घर भी गई, मगर उन्होंने भी नोटिस नहीं लिया। सचदेवा के नेतृत्व में दिल्ली भाजपा का एक प्रतिनिधि मंडल 30 जनवरी को शहर के पुलिस प्रमुख से मिला था और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के आरोपों की जांच की मांग की थी। यहाँ पुलिस मुख्यालय में दिल्ली पुलिस आयुक्त संजय अरोड़ा से मुलाकात के बाद सचदेवा ने कहा कि केजरीवाल से अपने आरोप साबित करने के लिए कहा गया था, लेकिन आपकी ओर से कोई भी सबूत के साथ आगे नहीं आया। सचदेवा ने कहा था कि इससे पता चलता है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री और उनकी आम आदमी पार्टी नेताओं द्वारा लगाए गए आरोप पूरी तरह से निराधार थे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।